प्रादेशिक समाचार एकांश से प्रस्तुत है इंदौर ज़िले की चिट्ठी, आलेख मनीन्द्र कुमार दुबे, वाचन स्वर रत्नेश सोनी। इंदौर में केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय देश का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक्स पार्क एमएमएलपी विकसित करेगा। देश में चार एमएमएलपी विकसित करने की योजना है। इंदौर में सार्वजनिक निजी भागीदारी के तहत 300 एकड़ में बनने वाले इस एमएमएलपी के लिए ज़मीन अधिग्रहण का काम सितंबर तक पूरा हो जाएगा। इंदौर नगर निगम सातवीं बार देश के सबसे स्वच्छ शहर का तमगा हासिल करने के लिए वार्ड स्तरीय स्वच्छता प्रतियोगिता 2023 चला रहा है। तेरह मई से शुरू हुई ये प्रतियोगिता 20 जून तक चलेगी। महापौर पुष्यमित्र भार्गव ने बताया कि इसके अंतर्गत शहर के सभी पिचासी वार्डों में प्रतिदिन स्वच्छता संबंधी गतिविधियों की निगरानी की जा रही है। स्वच्छता गतिविधियों के लिए निर्धारित 1000 अंक में से सर्वाधिक अंक प्राप्त करने वाले जनप्रतिनिधियों और नागरिकों को सम्मानित भी किया जाएगा। नेपाल के प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल प्रचंड विगत दिनों इंदौर के दो दिवसीय दौरे पर आए। श्री प्रचंड ने अपने मंत्रिमंडल के सदस्यों के साथ इंदौर की स्वच्छता में अहम भूमिका निभाने वाले ठोस अपशिष्ट प्रबंधन संयंत्र का अवलोकन किया। नेपाल के प्रधानमंत्री ने संयंत्र की सराहना करते हुए नेपाल में भी बायो सीएनजी संयंत्र स्थापित करने में रुचि दिखाई। उन्होंने इकोनॉमिक जोन में आईटी कंपनी टीसीएस और इन्फोसिस का भ्रमण कर कंपनियों की कार्य प्रणाली की जानकारी ली। इंदौर ज़िले के सांवेर औद्योगिक क्षेत्र के उद्योगपतियों ने जल और पर्यावरण के संरक्षण के लिए महाअभियान शुरू किया है। महाअभियान के संयोजक प्रमोद डफारिया ने बताया कि जल संरक्षण के लिए 1300 उद्योग परिसरों में 30 जून के पहले वर्षा भूजल संचयन संयंत्र लगाने का लक्ष्य रखा गया है। इसके पूर्ण होने पर 1000 मिलियन लीटर से अधिक वर्षा जल संरक्षित किया जा सकेगा। इंदौर में देश भर के 60 से अधिक नगरीय निकायों के महापौर और प्रशासनिक अधिकारियों की यू ट्वेंटी बैठक आयोजित की गई। इस बैठक का मुख्य विषय था बदलते भारतीय शहरों के लिए शहरी शासन। इस दौरान डिजिटल शहरी भविष्य को बढ़ावा देना और शहरी प्रशासन एवं योजना के लिए रूपरेखा पर चर्चा की गई। प्रदेश के जल संसाधन मंत्री तुलसीराम सिलावट ने सांवेर विधानसभा के ग्राम कछालिया और पर्यटन एवं संस्कृति मंत्री सुश्री उषा ठाकुर ने महू विधानसभा के ग्राम हरसोला से मुख्यमंत्री कृषक ब्याज माफ़ी योजना का शुभारंभ किया। इंदौर जिला मुख्यालय पर किसानों को खेती किसानी की आधुनिक तकनीक और तौर तरीकों को सिखाने के लिए तीन दिवसीय मालवा किसान मेले का आयोजन किया गया। मेले में शासन के कृषि से जुड़े विभिन्न विभागों के अलावा 225 से अधिक कंपनियों ने अपने स्टॉल लगाए थे। इंदौर ज़िले ने मुख्यमंत्री जन सेवा अभियान के क्रियान्वयन में प्रदेश के शीर्ष पाँच जिलों में अपना स्थान बनाया है। इस अभियान के तहत ज़िले भर से एक लाख छिहत्तर हज़ार नौ सौ तेईस आवेदन प्राप्त हुए थे। इनमें से एक लाख चौहत्तर हज़ार पाँच सौ तेईस यानी निन्यानवे प्रतिशत आवेदनों का निराकरण किया गया। सहायक क्षेत्रीय परिवहन अधिकारी राजेश गुप्ता ने बताया कि जन सेवा अभियान शिविरों में लर्निंग ड्राइविंग लाइसेंस के लिए पिछले पाँच हज़ार नौ सौ संतानवे आवेदनों का शत प्रतिशत निराकरण किया गया। लोकमाता देवी अहिल्याबाई होलकर का जन्म दिवस इकतीस मई को इंदौर गौरव दिवस के रूप में मनाया गया। नेहरू स्टेडियम में भव्य सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित किया गया। इसके पहले पच्चीस मई से सात दिवसीय इंदौर गौरव महोत्सव मनाया गया। इंदौर ज़िले के नौ हज़ार उनचास किसानों के मुख्यमंत्री कृषक ब्याज माफ़ी योजना के तहत तेईस करोड़ बाईस लाख रुपए से अधिक का ब्याज माफ़ किया गया है। जिला स्तरीय कार्यक्रम में किसानों को 120 करोड़ सत्तर लाख रुपए की फ़सल बीमा राशि का भुगतान भी किया गया। इंदौर ज़िले में पर्यावरण को बेहतर बनाने के लिए हरियाली महोत्सव मनाया जाएगा। इस महोत्सव के तहत ज़िले भर में 10 लाख पौधों के रोपण का लक्ष्य रखा गया है। इस महोत्सव के तहत ज़िले के सभी शासकीय कार्यालयों को पूर्णतः हरा भरा बनाने की कार्य योजना बनाई गई है। इंदौर ज़िले के आदर्श गाँव गुलावट की लोटस वैली को देश के प्रमुख पर्यटन स्थल के रूप में विकसित किया जाएगा। जिला प्रशासन ने इंदौर से गुलावट तक शनिवार और रविवार को बसें चलाने का निर्णय भी लिया है। पर्यटकों में गाँव के प्रति आकर्षण बढ़ाने के लिए इसे पूर्ण स्वच्छ गाँव बनाया जाएगा। इसके लिए ग्यारह लाख पैंसठ हज़ार रुपए की कार्य योजना भी तैयार की गई है। इसी के साथ इंदौर ज़िले की चिट्ठी समाप्त हुई।